कहानी की सुरवात में हम समुद्र में एक बड़े से सिप को देखते हैं जिसका एक कर्मचारी सिप के बॉटम में कैद एक बड़े से सार्क को खाना खिलाता है और साथ में वो उस सार्क को एक सीरम भी लगाता है जिससे उस सार्क की आखे पीली हो जाती है अगले सीन में हम ए इस खाने का पीछा करके यहां पहुंचा होता है वो इसी बड़े सार्क के खाने का कुछ अंस होता है इसके बाद वो बड़ी सार्क उससे खुद को आजाद करने को कहती है और बदले में वो उसे धेर सारा खाना देने का वादा करती है इस बात पर वो छोटा सार्क मान जाता है और वो उस बड़ी सार्क के पिंजरे का दरवाजा खोल देता है दरवाजा खुलते ही बड़ी सार्क पिंजरे को तोड़ कर खुद को आजाद कर लेती है इसके बाद वो बड़ी सार्क बोलती है कि मेरा बदला लेने का समय आ गया है और वो उस छोटी सार्क के साथ वहां से निकल पड़ती है अगले सीन में हम पिंक कलर की एक छोटी मचली को दिखते हैं जिसका नाम पी होता है वो किसी से जान बचा कर भाग रहा होता है और भागते भागते वो एक छोटी सी चटान के पास जाकर रुख जाता है तभी एक बड़ी सी परचाई उसकी तरफ बढ़ती है लेकिन ये कोई बड़ी सार्क नहीं बलकि पी का बेटा होता है दरसल पी अपने बेटे के साथ खेल रहा होता है और ये दोनों खूब मस्ती करते हैं इसके बाद पी अपने बेटे के साथ वहां से आगे बढ़ जाता है जहां उसे एक केकड़ा मिलता है जिसका नाम पी आरे होता है जो वहाँ के चटान पे खड़ा होकर उनके इलाके के निगरानी कर रहा होता है कुछ आगे बढ़ने पर उन्हें एक नीली मचली मिलती है ये पी की मा होती है जो पी और उसके बेटे से मिलकर बहुत खोस होती है वहाँ से कुछ आगे बनने पर उन्हें एक नीली और एक तीन आख वाली मचली मिलती है जो पास के गुपा में घूमने के लिए जा रहे होते हैं ये सुनकर पी का बेटा उन लोगों के साथ चलने को कहता है लेकिन पी उन के साथ जाने से मना कर देता है क्योंकि उसने आज अपनी पत्नी केंड्रिया को वादा किया था कि वो उसे बाहर घूमने के लिए ले जाएगा इसलिए वो अपने बेटे को उन लोगों के पास ही छोड़ कर वहाँ से निकल जाता है दूसरी तरफ हम उस बड़ी सार को देखते हैं जिसका नाम ट्रॉय होता है वो पी के इलाके में आ जाता है और अपनी साथ वाली छोटी मचली से कहता है कि उसे यहाँ पर पंदरसो से भी जादा अलग-अलग नसली की छोटी मचलीयों की गंद आ रही है जिनका सिकार करके उसे बहुत मजाएगा इसके बाद वो अपने दोस्तों के पास जाता है और उनके साथ मिलकर पी के इलाके के उपर हमला करने का प्लैन बनाता है ट्रॉय की बाते सुनकर उसके दोस्त बहुत खुश होते हैं दूसरी तरफ हम पी को देखते हैं जो अपनी पत्नी केंडरिया के साथ इंजॉय कर रहा होता है यहाँ पर उसकी पत्नी पी को बताती है कि बेसक उन लोगों ने ट्रॉय से चुटकारा पा लिया है लेकिन फिर भी उसे दिखाना होगा कि एक छोटी मचली भी बहुत कुश कर सकती है और उसे चोटी मचलीयों को लीड करना चाहिए ताकि वो आने वाली मुसीबतों का सामना खुद कर सके अगले सीन में हम देखते हैं कि ट्रॉय अपने साथियों के साथ तेजी से पी के इलाके की तरफ बढ़ रहा होता है तभी वो केकड़ा जिसका नाम पीरे होता है वो ट्रॉय को अपने साथियों के साथ आता हुआ देख लेता है और वो ये बाते सभी को बता देता है ये खबर सुनते ही सब परिसान हो जाते हैं और अपनी जान बचा कर इधर उधर भागने लगते हैं लेकिन जब ट्रॉय अपने साथियों के साथ पी के इलाके में आता है तो वो आगे नहीं जापाता है क्योंकि जहां पी छोटी मचलियों के साथ रहता है उस जगा और समंदर के बीच में चट्टानों की एक दिवार होती है जिसे ट्रॉय पार नहीं कर सकता है इसलिए मजबूरी में उसे वहाँ से वापस जाना पड़ता है वही दूसरी तरफ हम पी को देखते हैं जो ट्रॉय को अपने इलाके में देखकर बहुत परिशान होता है तब ही वहाँ पर एक कच्छु आता है वो ट्रॉय से कहता है कि वो यहाँ से चला जाए और उन छोटे जीवों को अपनी जिन्दगी जीने दे इस पर ट्रॉय बोलता है कि वो लोग अब उससे नहीं बच सकते क्योंकि चार दिन बाद समंदर में जोआर आने वाला है जिससे समंदर का पानी का लेवल बढ़ जाएगा तब वो उन लोगों पर हमला करेगा और तब उन्हें ये चट्टान की दिवारे भी नहीं बचा पाएगी इसके बाद वो अपने टेल से चट्टान पर एक जुरदार वार करता है जिससे चट्टान से पत्थर गिने लगते हैं और कच्वे को अपनी जान बचा कर भागना पड़ता है और धमकी देने के बाद ट्राय वहां से चला जाता है इसके बाद हम देखते हैं कि सभी मचलियां पूरी तरह से डरी हुई है तब ही वहां पर कच्वे के पास जाता है इस समस्य का भी कोई ना कोई हल तो ज़रूर निकलेगा इस पर कच्वे कहता है कि ये कैसे संभव है चार दिन में जुआर आने वाला है और वो अगेला ट्राय को कैसे रोख पाएगा इस पर कच्वे का हूं हो तुम्हारे पास तो तुम्हें चाने वाली की पूरी फौज खड़ी है, वो तुम्हारी बातों को मानते हैं, और उन्हें जरूरत है एक सही कैप्टन की, और वो तुम हो, तुम अगर इन्हें ट्रेनिंग दोगे तो ये युद्ध के मैदान में तुम्हारा साथ जरूर दें वो उस मचली को, जिसने उसे उसके पिंजरे से चुड़ाया था, उसे माने के लिए उसका पीछा करने लगता है, और वो भाकते भाकते पी के इलाके में आ जाती है, जहां ट्रॉय नहीं आ सकता, और जब पी ये सब देखता है, तो वो उस छोटी मचली को अपने साथ रहन होता है, लेकिन कोई भी खुद पर अच्छे से कंट्रोल नहीं कर पा रहा था, और इसी दोरान एक मचली वहां खराब पड़े पंडूबी के अंदर चली जाती है, और अगले हिपल पंडूबी में से एक मिसाइल निकलती है, जो पास के एक चट्टान से टकराती है, जिसस एक जोरदार बलाश्ट होता है, लेकिन खुसकिसमती से इस दुरगटना में किसी की जान नहीं जाती है, अब यहां पर वो मचली जिसको ट्रॉय ने जैसुसी के लिए भेजा था, जिसका नाम रौनी होता है, वो धीरे धीरे सभी जीवों को अपनी चिकनी चुपडी बात में फसाना सुरू कर देता है, और देखते ही देखते वो सबका फेवरेट बन जाता है, अब एक दिन जब पी सभी को ट्रेनिंग दे रहा होता है, तब ही वहां पर रौनी आता है, जो पी से कहता है कि सभी जीवों के पास अलग-अलग सकतिया है, तो क्यों ना एक प्रोग प्राम का एयोजन होता है, जिसमें सभी जीवों अपने अपने टैलेंट का पदर्शन करते हैं, वहीं दूसरी तरफ रौनी ये सारी बात है ट्रॉय को भी बता देता है, रौनी की बात सुनकर ट्रॉय बहुत खुस होता है, और कहता है कि ऐसे ही कुछ दिन और वो उन कोसिस भी कर रहा है, ये सुनकर केंड्रिया कहते है कि ठीक है, उसे उस पर पूरा बरोसा है, वो जरूर अपने मकसद में काम्याब होगा, उधर रौनी सभी छोटे जीवों का ओडिसन ले रहा होता है, जहां पर सारे जीव अजीवों गरीब का नामें दिखा रहे थे, वह इसके बाद ये सब मिलकर ट्रैप बनाने की कोसिस करते हैं, ट्रैप बनाने के दौरान इने बहुत सारे मुस्किलों का सामना करना पड़ता है, लेकिन ये हार नहीं मानते, वहीं दूसरी तरफ रौनी अभी छोटे जीवों का ओडिसन ले रहा होता है, अगले सीन में हम पी को देखते हैं, जो केंडरिया से मिलने जाता है, केंडरिया पी से मिलकर बहुत खुस होती है, और कहती है कि तुमने देखा कि ओडिसन में सभी कितने खुस थे, उसने आज तक इन सब को इतना खुस कभी नहीं देखा, इस पर पी कहता है कि ये सब तो ठीक है, लेकिन उसे इस बात पर भी ध्यान देना चाहिए कि ट्रॉय उन पर हमला करने आ रहा है और उन्हें लड़ने की तेहारी करनी चाहिए लेकिन तबी रॉनी पी की बात बीच में काट कर कहता है कि कल ओडिसन का अंतिम दिन है और उसे लगता है कि उसे इन फालतो बातों पर ध्यान नहीं द पर जाता है वो उससे कहता है कि अब वो अकेला पड़ चुका है उसने उन्हें सिखाने की पूरी कोसिस की लेकिन कोई फाइदा नहीं उसे विश्वास नहीं हो रहा कि केंड्रिया रौनी का साथ दे रही है इस पर कच्छुआ बोलता है कि कोई बात नहीं समय के साथ सब और कहता है कि अगर तुम इसे कंट्रोल कर लो तो तुम पूरे समुद्र पर राज कर सकते हो लेकिन एक असली लीडर ही इसे कमांड दे सकता है ये देखकर पी पूरी तरह से हैरान हो जाता है इसके बाद पी वहां से सीधा उस जगा पे आता है जहां पर उसने ट्रैप बन बाते सुन रहा होता है और वो ये सारी बाते ट्रोय को जाकर बता देता है जिस पर ट्रोय कहता है कि तुम किसी भी तरह से उस ट्रैप को बरवात कर दो नहीं तो वो उसे जिंदा नहीं छोलेगा इसके बाद रॉनी वहां से निकल जाता है तभी रास्ते में उसे एक इसके बाद वो सभी जीवों को इकट्टा करता है और कहता है कि आज ओडिसन का फाइनल दिन है जो भी उस गुफा से रेड क्लिफ को सबसे पहले लाएगा वही विजेता होगा रौनी की ये बाते सुनकर सभी जीव तेजी से गुफा की तरफ बढ़ने लगते हैं दरसल रौ आजी रौनी को देखते हैं जो सभी जीव को डांसा स्टेप सिखा रहा होता है तब ही वहाँ पर पी आ जाता है जो रौनी से कहता है कि तुमने ये क्या किया तुमने जाल को पूरी तरफ से बरवात कर दिया अब उन पर कभी भी हमला हो सकता है वो कहता है कि वो यहां कर सबको उनके मकसद से भटकाने की कोसिस कर रहा है और उसे लगता है कि अब उसके जाने का समय हो चुका है यह सुनकर केंड्रिया बोलती है कि यह कहीं नहीं जाएगा और इस पर उन सबको पूरा भरोसा है कि वो उनका दुस्मन नहीं है और ट्रॉय कहता है कि तुम चिंता मत करो, तुम बस उन लोगों को नाच गाने में फसा कर रखो, आगे वो देख लेगा कि उसे क्या करना है, इसके बाद हम पी को देखते हैं, जो कच्छवे के पास जाता है, लेकिन कच्छवा एक जादवी दुनिया में चला गया था, उदर र रोनी केंड्रिया को डांस सिखाने के बहाने चट्टान के उस पार ले जाता है, और वो उसे ट्रॉय के हवाले कर देता है, लेकिन तब तक रोनी को भी समझ में आ जाता है, कि वो ये सब सही नहीं कर रहा है, उधर पी कच्छवे से कहता है कि इस समय उनकी हालत बहुत खरा होता है, लेकिन इससे पहले की पी रोनी को मारता, रोनी अपनी गलती मान लेता है, और वो अपनी गलती को सुधारने का एक मौका मांगता है, रोनी की बात सुनकर पी उसे माफ कर देता है, इसके बाद ये सबी मिलकर काम करना सुरू कर देते हैं, ये अपने ट्रैप को एक करते हुए केंड्रिया को लेकर वहाँ से निकल आता है और जब ट्रॉय के साथ ही उसके पीछे जाने लगते हैं तो रोनी उन्हें रोक देता है और कहता है कि उन लोगों को उसके पीछे जाने की कोई जोरत नहीं है अब वो उनका लीडर है तब ही वहाँ पर ट्रॉय आ जाता है जो रोनी को एक बार में ही खा जाता है अगले सीन में हम पी को देखते हैं जो केंड्रिया को लेकर अपने इलाके में पहुँच जाता है वहीं दूसरी तरफ हम कच्छुए को देखते हैं जो धदकते लावों के बीच में से होते हुए एक बड़े से आग की गहरी खाई के पास पहुचता है और वो उस खाई में छलांग लगा देता है दूसरी तरफ हम ट्रॉय को देखते हैं जो अपने लोगों के साथ मिलकर पी पर हमला कर देता है और वो एक एक करके सभी को माना सुरू कर देता है और एक पल ऐसा भी आता है जब ट्रॉय पी को माने ही वाला होता है कि तब ही वहाँ पर एक चमकता हुआ ड्रैगन आ जाता है जिसके सी पर वह कच्छुआ बैठा होता है जो ड्रैगन को कंट्रोल कर रहा होता है ड्रैगन के आने के बाद पीका पच्छ भारी पढ़ने लगता है और वो जीतने लगते हैं लेकिन तभी ट्राय पीछे से हमला करके कश्वा को नीचे गिरा देता है जिससे उसके हाथ से ड्रैगन का कंट्रोल छूड जाता है अब ट्रै और उन सारे छोटे जीवों के बीचे एक खतरनाक युद्ध होता है और इसी फाइट के दौरान ट्रै पी का पिछा करते हुए उस गुफा तक पहुँच जाता है और वहाँ वो पी के दौरा बनाये गए ट्रैप में बुरी तरह से फस जाता है और ट्रैप के एक जोरदार जटके के साथ वो एक जहाज के ऊपर आकर गिरता है और जब जहाज का कैप्टन ट्रै को देखता है तो वो ट्रै को फिर से एक बार वही सीरम लगा दिता है जिससे ट्राइकी आंके फिर से पीली हो जाती है और वो दद के मारे वहीं फड़पलाने लगता है वहीं पी अपनी पत्निक इंडिया को वापस पाकर बहुत खुस होता है और सभी छोटे मचलियं ट्राइ से पीछा शूटने पर बहुत खुस होती है और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज डू लाइक एंड सेर द वीडियो और प्लीज सब्सक्राइब तो माइ चैनल और प्रेस दाट बेल आइकन